तो हेलो गाइस यार, मैं हूँ Shantanu Patel. तो भाई आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ all new XUV700। तो ऑलरेडी मैंने इसके ऊपर एक वीडियो बना दिया है, तो अगर आपने वो वीडियो अभी तक चेकआउट नहीं किया तो आप आई बटन में लिंक आ रही होगी और एज वेल एज डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी, वहाँ पे जाके आप वो वीडियो चेकआउट कर सकते हो। तो आज भाई हम ड्राइव करने वाले हैं ऑल न्यू XUV700 को। तो यहाँ पे गाइस आप जैसे कि देख सकते हो कि हमको यहाँ पे बहुत ही बड़ा पैनोरामिक सनरूफ देखने के लिए मिल जाता है। मेरे को भाई यार ये पैनोरामिक सनरूफ बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। तो चलिए अभी सीधा करते हैं अब इस गाड़ी को ड्राइव। तो इस गाड़ी में हमको यार दो इंजन ऑप्शन मिलते हैं, एक आता है अपना पेट्रोल और एक आता है डीजल। तो अगर गाइस हम डीजल इंजन की बात करते हैं, यहाँ पे आपको 2.2 लीटर का टर्बो चार्ज डीजल इंजन देखने के लिए मिल जाता है with 182 bhp of power and 450 newton metres of torque. And अगर गाइस हम बात करें पेट्रोल इंजन की, तो यहाँ पे आपको 2 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन देखने के लिए मिल जाता है with 197 bhp of power and 380 newton metres of torque. And हाँ गाइस यार महिंद्रा ने इस बार बहुत ही बढ़िया काम किया है। इस गाड़ी में भाई अभी हमको ऑल व्हील ड्राइव का भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। तो अगर गाइस यार बात करें फीचर्स की, तो भाई ये गाड़ी भी एडास के साथ आती है। एंड अगर मैं बात करूं मेरे फेवरेट फीचर की, तो मेरा भाई फेवरेट फीचर है एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल। अगर आप अपनी कार को एक स्पीड पे लॉक कर देते हो, यानी कि आप अपनी कार का एक क्रूज कंट्रोल सेट कर देते हो, तो अगर आपके आगे वाली कार की स्पीड जैसे ही कम होगी और कंप्लीट स्टॉप पे आ जाएगी, अपनी गाड़ी भी भाई कंप्लीट स्टॉप हो जाएगी। एंड जैसे ही अपनी आगे की कार स्पीड पकड़ने लगेगी, वैसे ही भाई अपनी गाड़ी भी स्पीड पकड़ने लगती है। तो ये फीचर भाई मेरे को बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगा। एंड हालांकि इसमें एक दूसरा फीचर ये भी आता है कि इमरजेंसी ब्रेकिंग। तो अगर गाइज आप अपनी कार ड्राइव कर रहे हो एंड आगे कोई सडनली आ जाता है, तो आपकी जो कार है वो ऑटोमेटिकली अपने हिसाब से ही ब्रेक अप्लाई कर देती है। अगर आपका पाँव ब्रेक पे नहीं है फिर भी आपकी कार जो है वो ऑटोमेटिकली ब्रेक अप्लाई कर देती है, जिससे आपका कोई भी एक्सीडेंट के जो चांसेस है वो कम रहते हैं। एंड नेक्स्ट आता है भाई अपना लेन असिस्ट। अगर आप अपनी कार जो है हाईवे पे ड्राइव कर रहे हो या कहीं पे भी ड्राइव कर रहे हो कि जहाँ पे अपनी जो रोड मार्किंग्स है वो विजिबल होंगे अच्छे से, तो वहाँ पे आपको वो फीचर बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है। तो बेसिकली गाइज वो फीचर क्या काम करता है कि अगर आपकी जो कार है वो एक लेन से थोड़ी बहुत बाहर जाती है तो कार अपने हिसाब से ही अपने स्टीयरिंग इनपुट्स लेके उसको मिडल में रखती है। तो अगर आपने अपना स्टीयरिंग जो है वो टच किया है कि नहीं किया है, वो ऑटोमेटिकली अपनी कार को जो है वो उसी लेन में रखती है, उसी लेन से बाहर आपको नहीं जाने देती। यहाँ पे आप अगर ऐसा सोच रहे हो कि कोई टर्न वन में भी अच्छा सा टर्न ले लेगी, तो ऐसा नहीं रहने वाला है, आपको टर्न अपने हिसाब से ही लेना पड़ेगा। कार अपनी थोड़ी बहुत आपकी हेल्प करेगी, इतनी ज़्यादा भी आपकी यहाँ पे हेल्प नहीं करेगी, ठीक है। तो अगर गाइस यार हम बात करें इंजन रिस्पॉन्स की, तो यहाँ पे यार ये जो इंजन है वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल मेरे को फील हो रहा है और बहुत ही ज़्यादा रिस्पॉन्सिव है। एंड भाई ये जो ट्रांसमिशन यानी कि टॉर्क कन्वर्टर जो है वो बहुत ही स्मूथ है, आपको यहाँ पर कोई भी जर्क फील नहीं हो रहा है कि अपना जो गियर वो चेंज हो रहा है। मेरे को पता ही नहीं चल रहा कि गियर कब चेंज हो रहा है। तो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ ड्राइव है। एंड अगर गाइस यार मैं बात करूँ स्टेयरिंग की, तो भाई स्टेयरिंग तो भाई बहुत ही ज़्यादा लाइट है। ऐसा लग रहा है कि भाई मैं अपनी काइगर चला रहा हूँ, इतना ज़्यादा लाइट स्टेयरिंग है। तो बहुत ही बढ़िया ड्राइविंग वाइज यार मेरे मेरे को ये कार बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगी। एंड uh, अगर फीचर्स की बात करें तो यार आपको इस गाड़ी में 360 कैमरा और बहुत ही ज़्यादा फीचर मिल जाता है, अलेक्सा मिल जाता है, सब कुछ मिल जाता है। तो मेरे हिसाब से यार ये जो इस प्राइस पॉइंट में ये जो कार है वो पक्का भाई गेम चेंजर तो रहने ही वाली है।
और ऑलरेडी एट द टाइम ये जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तब ऑलरेडी इस कार के फिफ्टी थाउजेंड बुकिंग तो हो ही चुका है। तो भाई अगर आपका बजट में है तो आपको डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा कि भाई जल्दी से जाओ इस गाड़ी को बुक करा लो, क्योंकि गाइस यार मेरे को तो यार पक्का लग रहा है कि इस कार का भी वेटिंग वन ईयर का तो रहने ही वाला है। तो मेक श्योर कि आप अगर इस गाड़ी को लेना चाहते हो तो जल्दी से ले लो, वरना भाई आपको वन ईयर का वेट करना पड़ेगा। एंड यहाँ पे यार मैंने एक चीज़ और नोटिस की कि जैसे मैं राइट साइड का इंडिकेटर दे रहा हूँ कि अपना जो मेरा राइट साइड का कैमरा है वो टर्न ऑन हो जा रहा है, बट यहाँ पे ये जो कैमरा वो मेरे को बहुत ही माइनर लैग ही फील हो रहा है, बहुत ही माइनर सा लैग है, आपको इतना ज़्यादा विजिबल नहीं होगा। एंड हालांकि इसकी जो प्लेसमेंट है वो ऐसी की गई है कि आपको बस गाड़ी का आसपास का ही दिखेगा। अगर मेरे को थोड़ा पीछे का दूर का भी देखना हो राइट साइड का तो वो मेरे को थोड़ा नहीं दिखता है, बट कोई नहीं, यहाँ पे एक ब्लाइंड स्पॉट जो है वो आपको ईजिली दिख जाएगा कि आपके यहाँ पे एक ब्लाइंड स्पॉट में कोई है कि नहीं, तो वो चीज़ बढ़िया है। बट थोड़ा जो कैमरा वो बहुत ही माइनर सा लैग ही कर रहा है, तो मेरे हिसाब से शायद वो कोई सॉफ्टवेयर अपडेट आएगा उसमें रिजॉल्व हो जाएगा। तो इस गाड़ी में भाई अभी ये नई नई है तो थोड़े बहुत ट्राई एंड एरर्स तो ज़रूर आएंगे, तो वो धीरे धीरे अपने सॉल्व होते रहेंगे। बट मैं तो भाई आपको डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा कि अगर आपका बजट है तो आप इस गाड़ी का साथ पक्का जा सकते हो, क्योंकि भाई इसका जो पावर है, जो फीचर्स है और जिस प्राइस के साथ ये गाड़ी आती है भाई, कोई भी गाड़ी अभी तक ये इस प्राइस के साथ और इतने ज़्यादा फीचर्स के साथ अभी तक नहीं आई है। तो ये मेरे को तो भाई बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगी। अगर मैं टाटा सफारी से कंपेयर करूँ तो ऑलरेडी मैंने सफारी बहुत पहले ड्राइव कर चुकी है, तब मेरी यूट्यूब चैनल नहीं थी तो, पर सफारी का जो स्टेयरिंग था वो मेरे को बहुत ही ज़्यादा हार्ड फील हो रहा था, बहुत ही ज़्यादा हार्ड था। और इसके मुकाबले भाई साइज़ वाइज अगर देखने जाए तो ये गाड़ी भी उतनी लंबी और उतनी चौड़ी है, फिर भी ये कार मेरे को इतनी ज़्यादा हैवी नहीं लग रही है, क्योंकि इसका जो स्टेयरिंग वो बहुत ही ज़्यादा लाइट है, तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि भाई आप बड़ी गाड़ी चला रहे हो क्या है। तो अगर ड्राइविंग वाइज मैं बोलूँ तो भाई टेन आउट ऑफ टेन है, इस कार के साथ आप पक्का जा सकते हो। एंड हालांकि अभी तो ये हम थोड़ी शॉर्ट Test Drive ले रहे हैं, जब भी हमको एक लंबी Test Drive का मौका मिलेगा तभी हम ज़रूर करेंगे, तो उसमें हमको थोड़ा ज़्यादा पता चलेगा कि क्या-क्या हमको गाड़ी का रिस्पांस देखने के लिए मिलता है। एंड अगर गाइस सेफ्टी वाइज बात, बात करें तो यहाँ पे आपको सेवन एयरबैग्स भी देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि बहुत ही बढ़िया है। एंड म्यूजिक सिस्टम तो भाई बहुत ही बढ़िया ही है, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा स्पीकर है, रूफ में भी आपके स्पीकर है, सभी जगह स्पीकर ही स्पीकर है। बट uh, मैं भाई आपको म्यूज़िक अभी सुन के नहीं बता सकता क्योंकि भाई कॉपीराइट आया जाएगा इस वजह से। तो ड्राइविंग वाइज तो भाई बहुत ही बढ़िया है। अगर भाई हम सस्पेंशन की भी बात कर ले तो सस्पेंशन भाई मेरे को इतने ज़्यादा स्टिफ भी फील नहीं हो रहा और इतने ज़्यादा सॉफ्ट भी फील नहीं हो रहा है, मॉडरेट है तो बढ़िया है, इतने ज़्यादा यहाँ पे हमको कोई दिक्कत देखने के लिए नहीं मिलने वाली है। एंड अगर गाइज हम ब्रेकिंग की बात करें तो ब्रेकिंग भी भाई बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, ब्रेकिंग में भी हमको एज सच कोई दिक्कत देखने के लिए नहीं मिलने वाली है। हालांकि एक बात मैंने नोटिस की, जब मैंने इस कार को जैसे शोरूम से हमने Test Drive स्टार्ट की थी, तभी जैसे ही मैंने ब्रेक को रिलीज़ किया था तब मेरे को एक आवाज़ आई थी ब्रेक में से ऐसा, बट पता नहीं इस स्पेसिफिक Test Drive व्हीकल के साथ होगा, पता नहीं क्या होगा, क्योंकि क्योंकि भाई इस व्हीकल को कोई भी अपना व्हीकल समझ के नहीं ड्राइव करता है, तो इस वजह से सभी अपना टेस्ट करते रहते हैं, तो इस वजह से थोड़ा बहुत आवाज़ आई थी स्टार्टिंग में, बट अभी मेरे को नहीं आ रही, वो चली गई आवाज़।
इतनी कोई यहाँ पे दिक्कत नहीं है। तो एक बात मेरे को यार इसकी एक और बढ़िया लगी कि जब भी हम कुछ साइड लाइट या कुछ भी देते हैं तो अपना जो ट्रेडिशनल आवाज़ आती है टुक टुक वाली, वो यहाँ पे नहीं है। बहुत ही एक बढ़िया यहाँ पे महिंद्रा ने साउंड दिया है हमको, बहुत ही बढ़िया साउंड के साथ जो टर्न सिग्नल्स है और कुछ भी है वो बहुत ही बहुत ही बढ़िया साउंड के साथ आते हैं। वो मेरे को यार बहुत ही बढ़िया लगा, वो एक अच्छा सा टच था। एंड अगर बात करें तो बस इतनी थी अपनी Test Drive, इतनी छोटी सी थी, अराउंड कुछ होगी तीन चार किलोमीटर की। एंड हाँ गाइज यार पिछली वीडियो में मैं आपको इस गाड़ी के कलर्स दिखाना भूल गया था, तो इस वीडियो में आपको वो मैं कलर्स भी दिखा देता हूँ। अंदर शोरूम में एक डिस्प्ले मॉडल है, उसमें आपको एक मिडनाइट ब्लैक कहते हैं, बट वो डार्क ब्लू जैसा कलर है, वो भी बहुत बढ़िया है। एक बार में एक इलेक्ट्रिक ब्लू कलर भी होगा, एक वो भी बहुत बढ़िया है। ये अपने जो ड्राइव कर रहे हैं सिल्वर है एंड वाइट एंड रेड वो यहाँ पे हमको देखने के लिए नहीं मिले, बट तीन कलर तो, तीन कलर ऑप्शन तो हमको यहाँ पे देखने के लिए मिल गए। तो उसमें सबसे बढ़िया तो मेरे को वो डार्क ब्लू वाला वेरिएंट लगा, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रहा था। तो एक इलेक्ट्रिक ब्लू वाला वेरिएंट भी है जो कि यहीं पे है, बाहर ही खड़ा है, तो वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो चलिए गाइस, साथ ही साथ एक काम करता हूँ, मैं आपको इसका reverse parking camera and 360 degree camera भी चेकआउट करा देता हूँ। तो यहाँ पे हम थोड़ी देर में ही रिवर्स लेंगे और इसको पार्क कर देंगे। एंड जैसे कि गाइस आप देख सकते हैं कि सामने सामने की तरफ बहुत सारी ब्लू कलर में, इलेक्ट्रिक ब्लू कलर में XUV 700 है, वो सारी डीजल वेरिएंट है। एंड ये जो अपनी है वो पेट्रोल ऑटोमेटिक वेरिएंट है। तो जैसे हम इसको रिवर्स में डालते हैं, अपनी जो कार है उसका 360 डिग्री कैमरा और साथ ही साथ अपना जो रिवर्स पार्किंग कैमरा वो भी ऑन हो जाता है विथ एडेप्टिव गाइडलाइंस। एंड अगर गाइस कैमरा क्वालिटी की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा crisp and clear camera quality है। एंड uh, जो भी सारे कलर्स है उसके मैं फोटोज़ डाल दूंगा, तो आप चेकआउट कर लेना। एंड आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दो, अपनी चैनल को सब्सक्राइब कर दो। एंड जल्दी ही मिलेंगे ऐसे एक नए वीडियो के साथ। Till then bye bye.
Zero gravity. They got us a quick change, so we like 'em in face. I just bought a new watch, time to make my wrist ring. The zero gravity.